भैया आज हम लोग सीखेंगे sbi mutual fund से अपना पैसा redeem कैसे किया जाता है। अगर आपने sbi mutual fund में, sbi mutual fund में एक mutual fund लिया हुआ है, आपका फोलियो बना हुआ है और आप चाहते हो अपना पैसा वहाँ पर redeem कर सकें, और redeem करने का मतलब ये है कि पैसा आप अपने Bank में withdraw कर सकें और कोई लिमिटेशन नहीं है। आप अपना पूरा पूरा पैसा भी withdraw कर सकते हो या फिर उसमें से कुछ पैसा withdraw कर सकते हो। मान लीजिए 1 लाख रुपया है, उसमें से आप चाहो तो पच्चीस हज़ार, पचास हज़ार भी withdraw कर सकते हो, उसको redeem कहा जाता है। SBI mutual fund का जो है एक ऑफिशियल वेबसाइट भी बना हुआ है, वहाँ से भी लॉगिन करके आप जो है अपना पैसा withdraw कर सकते हो, या फिर एक मोबाइल ऐप है sbi mutual fund का, ऑफिशियल investap कहा जाता है, उससे भी कर सकते हो। तो हम यहाँ मोबाइल ऐप से आपको लाइव डेमो देने वाले हैं। ये देखिए sbi mutual fund का ऑफिशियल ऐप है, आप इसमें सारा काम कर सकते हो। mutual fund खरीदना हो या redeem करना हो या फिर इससे रिलेटेड जो भी वर्क है, आप सारा ये investap के माध्यम से कर सकते हो। redeem करना है, सबसे पहले हम इसको ओपन करेंगे। इस तरह से स्क्रीन आएगा, अपना एम पिन यहाँ पर डाल दीजिए, जिसको पिन पासवर्ड कहा जाता है। और मैं बता दूं आपको कि आप जब पहली बार investap को इंस्टॉल करोगे तो अपना अकाउंट बना लीजिएगा, बहुत आसान है। पैन कार्ड नंबर डाल के, पासवर्ड डाल के अपना अकाउंट बना सकते हो। और जितने भी आपके फोलियो है mutual fund वाले, sbi mutual fund के, वो आप यहाँ पर रजिस्टर करके रख सकते हो और कभी भी उसका परफॉर्मेंस आप यहाँ से देख सकते हो। तो यहाँ पर सबसे पहले पिन को एंटर करना है। इस तरह से स्क्रीन आपका खुल के आ जाएगा investap का। अब यहाँ पर जो है पोर्टफोलियो वैल्यू के बगल में लिखा हुआ है व्यू डिटेल्स, व्यू डिटेल्स को यहाँ पर क्लिक करना है। पैसा आपको redeem करना है, उसका तरीका मैं बता रहा हूँ। अब आपने जो फंड लिया हुआ है mutual fund, उसका नाम दिखाएगा, थोड़ा सा नीचे ड्रैग करोगे तो, तो यहाँ जैसे कि एक फंड लिया गया है SBI focus equity fund direct growth, ठीक है। अब इसमें जो फंड है, कितना पैसा है, ये सब तो हाइड कर दिया गया है। अब इसमें से अब मान लीजिए पैसा में से आपको redeem करना है, तो आप क्या करोगे, आप जो है यहाँ पर 3 बिंदु क्लिक कर सकते हो या फिर इस पूरे फंड को क्लिक कर सकते हो। तो हम यहाँ पर तो 3 बिंदु लिया हुआ है, इसको क्लिक करते हैं। अब देखिए उस फंड से रिलेटेड आपका SBI focus equity fund को यहाँ पर क्लिक किया गया है, तो उससे रिलेटेड इन्वेस्ट मोड, अगर ज़्यादा इन्वेस्ट करना है तो ये है, अगर redeem करना है तो ये क्लिक करना पड़ेगा, ठीक है ना। तो यहाँ सारा ऑप्शन दिया गया है उस फंड से रिलेटेड। तो redeem करना है, पैसा निकालना है तो आपको redeem now को क्लिक करना है यहाँ पर। अब यहाँ देखिए उस फंड में जो फोलियो नंबर है वो दिखा देगा आपको, जो भी फोलियो नंबर है दिखा देगा, उसमें कितना अमाउंट है, क्या नाम है उनका सब दिखाएगा, यूनिट दिखा देगा आपको। उसके सामने जो बॉक्स दिया है उस बॉक्स को सेलेक्ट करना है, मतलब फोलियो जो भी रहेगा जिसमें से पैसा आपको निकालना है वो फोलियो सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पर जो अकाउंट बना हुआ है mutual fund का, उसमें केवल एक ही फोलियो है, इसलिए एक ही शो कर रहा है, लेकिन कोई ज़रूरी नहीं है। हो सकता है कि SBI focus में आपने मल्टीपल फोलियो बनाया हुआ हो, समझे, अलग अलग तरीके का, तो वो भी हो दिखता है। इसलिए यहाँ पर चूंकि एक है इसलिए एक दिख रहा है, तो यहाँ पर सिंपली इसको सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर देखिए फोलियो नंबर रहेगा, एनएवी वैल्यू रहेगा डेट के अनुसार, और अवेलेबल यूनिट रहेगा, अवेलेबल अमाउंट रहेगा। यहाँ दो ऑप्शन है, एक अमाउंट में भी आप डाल सकते हो कितना पैसा redeem करना है, और एक यूनिट में भी डाल सकते हो। तो जनरली यूनिट में तो बहुत दिमाग लगाना पड़ेगा, आपको कैलकुलेट करना पड़ेगा। आप यहाँ अमाउंट को क्लिक करके अपने अमाउंट में ही डाल दीजिए, रुपीज़ में ही। जैसे कि मान लीजिए यहाँ चार हज़ार रुपया विड्रॉ करना है, कोई ज़रूरी नहीं है कि आपको पूरा पैसा विड्रॉ करना है, आप थोड़ा सा भी पैसा उसमें से विड्रॉ कर सकते हो। तो यहाँ मान लीजिए चार हज़ार रुपये हमने डाल दिया। मिनिमम अमाउंट जो है आपको फाइव हंड्रेड डालना होता है, तो चार हज़ार तो पाँच सौ से बहुत ज़्यादा ही है। यहाँ पर डिपॉजिट, डिपॉजिट अमाउंट जो है आपका बैंक अकाउंट रहेगा, लिखा रहेगा। जो बैंक अकाउंट आपने mutual fund जब बनाते हैं ना, उस समय आपको अपना बैंक अकाउंट रजिस्टर करना होता है, उसी बैंक अकाउंट में पैसा जाता है, कहीं दूसरी जगह कभी भी पैसा आपका नहीं जाएगा, समझे। आप अपने mutual fund में एक से ज़्यादा बैंक अकाउंट को भी रजिस्टर कर सकते हो, उसके लिए आपको एप्लीकेशन फॉर्म या ऑनलाइन तरीका भी है, वो काम कर सकते हो। तो बैंक अकाउंट रहेगा मिला लीजिएगा, बैंक नेम रहेगा मिला लीजिएगा। उसके बाद आपको करना क्या है, यहाँ प्रोसीड टू redeem है, इसको क्लिक करना है। अब यहाँ पर नेक्स्ट पेज में आपका कंफर्मेशन में फोलियो नंबर रहेगा, आपने जो पैसा चार हज़ार दिया है ऑर्डर वो रहेगा, डेट रहेगा। और एग्जिट लोड का मतलब ये हुआ कि कुछ कुछ फंड में बोलता है कि आप एक साल तक अपना फंड को मतलब कि उसमें से कुछ मत निकालिए, अगर आप निकालिएगा तो उसमें से कुछ एक परसेंट डिडक्ट होगा। तो एक साल से ज़्यादा अगर हो गया आपके फंड का तो पैसा आप निकालते हो तो उसमें आपका एग्जिट लोड नहीं लगता है। इसलिए जो है ना यहाँ पर उसका मतलब यही हुआ, ठीक है। तो ज़्यादा नहीं, एक परसेंट तक शायद लग सकता है। अलग अलग फंड का अलग अलग एग्जिट लोड परसेंटेज होता है अगर आप समय से पहले उसको निकालते हैं तो। यहाँ पर आपका अकाउंट बैंक नेम रहेगा और अकाउंट नंबर रहेगा, मिला लीजिए सही है कि नहीं, और सब कुछ मिलाने के बाद यहाँ पर कंफर्म को क्लिक करना है। डिटेल्स को हाइड कर दिया है, किसी का पर्सनल इन्फॉर्मेशन नहीं दिखाना चाहिए, ठीक है। तो उसको टेंशन में, इसलिए मैं सबको बता रहा हूँ कौन चीज़ कहाँ पर है, तो टेंशन मत लीजिए। यहाँ कंफर्म को क्लिक करना है। देखिए यहाँ पर एक मैसेज आएगा, select a reason for your redemption. तो ये नॉर्मल है, इस कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर बस पूछ रहा है कि आप किस रीजन से आप पैसा निकालना चाह रहे हो, तो आप लिख सकते हो I am need of funds, मुझे पैसे की ज़रूरत है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। कुछ भी आपका जो भी हो नीड हो आप डाल सकते हो, ठीक है। और कुछ भी डाल के अपना redeem को यहाँ पर redeem now को क्लिक करना है। अब देखिए mutual fund अकाउंट बनाते समय जो मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी आपने रजिस्टर किया है उसी पर ओटीपी कोड आया होगा। ओटीपी कोड डाल के सबमिट ओटीपी को क्लिक कर देना है। आपको इस तरह का मैसेज आ जाएगा, आपका ऑर्डर नंबर लिखा रहेगा और आपका जो पैसा है आपके बैंक अकाउंट में जो रजिस्टर्ड है mutual fund में एक से दो वर्किंग डेज में पैसा आपके अकाउंट में आ जाएगा, चार हज़ार रुपया जो कि आपने redeem किया है या अभी अभी। तो आप redeem कैसे कर सकते हो, sbi mutual fund का ऑफिशियल वेबसाइट से भी कर सकते हो और ये ऑफिशियल ऐप है, मोबाइल ऐप है, यहाँ से भी redeem कर सकते हो। दोनों तरीका है, आप कहीं से भी आप कीजिए, आपकी मर्जी है। मन में कोई डाउट हो, कुछ समझ में नहीं आया हो तो कमेंट कीजिए, video फिर से बना दिया जाएगा, टेंशन आपको नहीं लेना है। कोई भी क्वेश्चन हो कमेंट किया कीजिए। जय हिंद।